हेलो एवरीवन, मैं अभिषेक शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का एक नए वीडियो में। प्यारे बच्चों, हमने टॉपिक स्टार्ट किया इडियम्स एंड फ्रेजेस और इसके बैक टू बैक बहुत सारे क्वेश्चंस देखे। आई होप आपने प्रीवियस वीडियोस देखे होंगे और आपको वो बहुत अच्छे लगे होंगे। चलिए आज चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ। तो टॉपिक है इडियम्स एंड फ्रेजेस। क्या कर रहे हैं? क्वेश्चन सॉल्व। कौन से पार्ट पे है? Sixth. Now this is question number 101। देखो बताओ क्या होगा, आप चेक करो क्या होगा आंसर। कौन सा इडियम होता है ये? Cat nap. Cat nap का मतलब क्या बात की जा रही है यहां बोलो? नैप क्या होता है बच्चों ये बताओ। अच्छा, आपने ऐसा सुना होगा, देखो पावर नैप सुना क्या ऐसा पावर नैप? वो मूवी देखी थ्री इडियट्स? थ्री इडियट्स में क्या करता है वायरस? पावर नैप लेता है। तो पावर नैप की तरह ही ये भी होता है कैट नैप। और कैट नैप का मतलब क्या है? दो तीन साल के लिए सो जाना है? नहीं, पावर नैप लेना है, छोटी नींद। Rest, fitful sleep, long sleep, short sleep. बताओ कौन सी स्लीप है ये? Short sleep. 102 beggar description. अब इसे इस तरीके से भी ध्यान रख सकते हैं, भाई बेगर की शक्ल कौन याद रखता है? जब आप कह रहे हो मुझे डिस्क्रिप्शन तो वो कैसा था तो मुझे क्या पता कैसा था, लेकिन इसका लिटरल मीनिंग क्या होता है? ऐसी कोई चीज जो इतनी ज्यादा अच्छी है कि उसे डिस्क्राइब करना ही बड़ा मुश्किल है। तो बैगर का डिस्क्रिप्शन, ये किसका क्या डिस्क्रिप्शन है, इसे कौन याद रखता है? So that is something which can not be described. 103 to pull a long face. ये ऐसे मुंह लटकाए क्यों बैठे हुए हो? What happened to you? So pull a long face मतलब क्या करना? मुंह लटकाए घूमना। क्या होना? खूब खुश होना है? नहीं, दुखी होना। Looked happily, looked surprised, looked sad, looked calm. क्या होगा? कैसे दिखना? Looked sad. 104 drag one's feet. जब कहा गया इस काम को करो भाई फिनिश फटाफट से, तो काम तो कर नहीं रहे, चल तो रहे नहीं है वहां जाने के लिए, ऐसे बस यूं पैर मारे जा रहे हैं जमीन पर। हाँ, तो पैर घिसट कर चलना, ड्रैग वंस फीट। तो क्या है, जो काम आपको, जो एक्शन आपको करना है उसमें इंटरेस्टेड हो क्या आप? नहीं हो, होते तो भाग कर जाते, पैर घसीट कर नहीं जाते। तो देखो क्या होगा, मेक समथिंग मोर कॉम्प्लिकेटेड नहीं, एक्सपेडाइट नहीं, be reluctant to act, yes reluctant होना, अनविलिंग होना, नहीं चाहते ऐसा करना। 105 होप अगेंस्ट होप। आपको पता है कि कुछ भी अच्छा नहीं होना, लेकिन फिर भी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, और फिर भी एक छोटी सी आशा रखना, क्या पता अच्छा हो जाए तो। वैसे तो हमें भी पता है अब कुछ नहीं होना। That is hope against hope. Think wishfully from time to time, नहीं। होप्ड विद गुड रीजन, नहीं, गुड रीजन तो है ही नहीं ना। Nurture an impossible hope, yes, पता है कुछ अच्छा नहीं होना, फिर भी एक होप पाल रखी है कि क्या पता कुछ हो जाए अच्छा।
106 मेक रूम, तो इसमें क्या मतलब है? कमरा बनाना है इसका मतलब? नहीं, मेक रूम का मतलब है जैसे वो क्रिकेट में भी आता है ना, दो खिलाड़ियों के बीच में से रूम बनाकर 4 रन। तो यहां मेक रूम का मतलब क्या है? इस मेक रूम का मतलब है जगह बनाना, स्पेस बनाना, make space. 107 made your, made नहीं, मेड योर वेज नहीं, क्या होता है? Mend your ways, M E, mend your ways, सुधर जाओ, बंद कर दो इस तरीके से बिहेव करना। सो इट इज, जब आप कहते हो किसी को सुधर जाओ तो इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? मेंड योर वेज, तरीके सुधार लो अपने। इंप्रूव वंस बिहेवियर, सही है। कौन सा ऑप्शन हो जाना है? Option number D. 108 fit her like a glove, तो ग्लव की तरह, ग्लव जानते हो, ग्लव की तरह बिल्कुल फिट हो गया ये तो, वाह बहुत ही अच्छा है ये तो। तो कैसा है वो? टू लार्ज, लार्ज नहीं है, फिट हो गया तो बिल्कुल। टू शैबी, शैबी नहीं है, डर्टी नहीं है। टू टाइट, अरे टाइट का है, बिल्कुल फिट आया भाई। तो fit her like a glove, इसका मतलब क्या होगा? परफेक्टली। क्राई वुल्फ, बच्चों ये स्टोरी सुनी होगी आपने बचपन से ही। वो एक आदमी होता है, शेपर्ड होता है, वो अपने कुछ शीप को लेकर जंगल में जा, जंगल में जाता है, जंगल तो क्या कहीं जाता है उनको चराने, ग्रेस कराने के लिए। फिर वहां वो बैठा बैठा बोर होता रहता है, शीप तो चरती रहती है, तो उसे लगता है चलो गेम खेलते हैं, तो वो चिल्लाता है भेड़िया आया, भेड़िया आया, भेड़िया आया, बचाओ। तो भोले भाले गांव के लोग आ जाते हैं उसे बचाने। फिर वो हंसता है, बोले कोई भेड़िया नहीं आया, घर जाओ। ऐसा दो तीन बार हो जाता है। फिर एक बार असली में भेड़िया आ जाता है, वो चिल्लाता है भेड़िया आया, भेड़िया आया, कोई नहीं आता उसकी मदद करने। तो यही है वो क्राई, और क्या चिल्लाता है वो? वुल्फ, वुल्फ, भेड़िया आया, भेड़िया आया। To refer to, to emphasize, to have no result, to give false alarm. यही है, कुछ हुआ तो है नहीं, लेकिन उस चीज का नकली अलार्म, नकली चिंता जताई जा रही है उसके लिए। Invent cock and bull stories, ये कैसी स्टोरीज होती है? ये होती है मन गढ़ंत कहानी। कॉक एंड बुल, इन दोनों की कोई स्टोरी नहीं होती है, तो अगर फिर भी बनाई गई है तो ये मनगढ़ंत है। देखो जरा, फैब्रिकेटेड है ये तो। डिलाइटफुल फेबल्स है, इको फ्रेंडली अकाउंट्स है, एब्सर्ड एंड अनलाइकली स्टोरीज है, एब्सर्ड भी नहीं, अनलाइकली नहीं, क्रेडिबल टेल्स है। क्या है ये तो भाई बताओ, इसमें तो किसी ऑप्शन में टिक नहीं किया मैंने तो। कौन सा ऑप्शन होगा बोलो, कौन सा ऑप्शन होगा बच्चों? ये पता नहीं कौन सा ऑप्शन आ गया था इसमें, चलो ये ले लेते हैं, बताओ। चलो सबको हटा दो।
बोलो क्या किया जाना है? Invent cock and bull story, मनगढ़ंत कहानी बनाना। जब बच्चे को स्कूल नहीं जाना तो वो अपने फ्रेंड के घर जाके बैठ जाता है, पेरेंट्स को कॉल करवाता है कि आपका बच्चा किडनैप हो चुका है, और वो आराम से सात आठ दिन वहीं बैठा रहता है। मनगढ़ंत कहानी बनाते हैं इसे फालतू की, पैसे लेकर आ जाओ ऐसा। चलो देखो, डिलाइटफुल फेबल्स है नहीं है, इको फ्रेंडली अकाउंट्स है नहीं है। इको फ्रेंडली का क्या मतलब है? एब्सर्ड एंड अनलाइकली स्टोरीज, हुआ है क्या ऐसा? नहीं हुआ है, अनलाइकली है, सही है, सी होगा ऑप्शन। क्रेडिबल टेल्स भी नहीं होना ये। ट्रिपल वन एट लॉगर हेड्स, अगर दो पार्टीज, दो टीम्स, दो लोग एक दूसरे से लॉगर हेड्स में है, इसका मतलब एक दूसरे से क्या है, प्यार मोहब्बत है, नहीं है, लड़ाई झगड़ा है। देखो, in difficulty, to be at strife, yes, क्या है, एक दूसरे से स्ट्राइफ है, क्लैशेस हैं, डिस्प्यूट्स हैं। One one two, a man of straw, कौन ध्यान रखेगा इस आदमी का जो स्ट्रॉ वाला मैन है। स्ट्रॉ क्या है, तुच्छ व्यक्ति है ये तो। तुच्छ व्यक्ति मतलब a reasonable person, worthy fellow, active person, a man of no importance, a man of no substance. 113, blow one's trumpet, क्या करना है, अपनी ट्रम्पेट बजाना, ऐसा अपनी पुपाड़ी खुद ही बजाना, इसका मतलब है अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना। दूसरा तो बड़ाई कर नहीं रहा है, खुद की बड़ाई में खुद ही आगे हैं बस केवल। क्या है, प्रेज अनदर, अनदर तो कहां, खुद से भी टाइम नहीं मिला। To praise a leader, leader को क्या, खुद ही को प्रेज कर रहे हैं। To praise oneself, yes, कौन सा ऑप्शन होगा, option number C. 14, to eat humble pie, humble pie खा जाना, क्या मतलब है इसका भाई? To eat an unsavoury pie, नहीं। To be served food that is rotten, नहीं। To yield under humiliating circumstances, क्या पता। To give in to political pressure, नहीं। ये तो हमें पता है तीन आंसर तो नहीं होने, क्योंकि वो मीनिंग ही नहीं दे रहे जो एक ईडियम का मीनिंग होना चाहिए। टू ईट हम्बल पाई का मतलब है बच्चों अपना स्वाभिमान खो देना, नाक रगड़ना, कहते हैं ना उससे तो नाक रगड़वाऊंगा मैं। So that is I will make him eat humble pie. So eat humble pie का मतलब है सी, टू यील्ड, सरेंडर कर देना अंडर ह्यूमिलेटिंग सर्कमस्टेंसेस, नाक रगड़ना। चलो, feeling under the weather, feeling under the weather, इसका क्या मतलब है? बहुत अच्छे मौसम में होना, वाह मजा ही आ गया, बहुत ही अच्छा मौसम था। नहीं, मौसम बिगड़ गया है और मौसम बिगड़ने के कारण आप क्या हो गए हो, बीमार पड़ गए हो। So he is feeling under the weather, तो अंडर द वेदर हो गया है मतलब बीमार हो गया है। देखो कौन हुआ है बीमार, रिफ्रेश्ड, बैड वेदर, रेजुविनेट, नहीं, टू फील इल, बीमार हो जाना।
Straw in the wind, थोड़ा सा ये नंबर चेंज हो गए, कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, इडियम्स देखो बस। 116, straw in the wind, wind है, हवा है, और इस हवा में जो स्ट्रॉ है, तिनके जो हैं ये उड़ रहे हैं, और किसकी सूचना दे रहे हैं ये कि कुछ भारी, कुछ बड़ा, कुछ तूफान आने वाला है। Straw in the wind. A light weight object, a lucky charm, a game that kids play, an indication of what might happen. सही है, फ्यूचर का अंदेशा देना। कौन सा ऑप्शन होगा? Option number D. 17, 117, face the music. आपने किया ये गलत काम, so you get ready to face the music now. जो गलत किया गया है उसका रिजल्ट के लिए तैयार हो जाना, ऐसा कुछ। देखो, बी अपलॉडेड, प्रशंसा होना नहीं, बी रिडिक्यूल्ड, बी पनिश्ड, सही है। जो गलत किया गया है उसके पनिशमेंट के लिए, उसके कॉन्सिक्वेंसेस के लिए तैयार रहना, बी पनिश्ड। 118, करी फेवर। फेवर क्या करना है? किसी का करी खिला खिला के किसी का फेवर लेना। इसका मतलब किसी की झूठी तारीफ कर कर, किसी की चापलूसी कर कर अटेंशन ग्रैब करना। देखो, seek impartial judgement, seek favourable attention, ये सही है, ये सही है। सीक फेवरेबल अटेंशन, किसी की चापलूसी करना, अपना उल्लू सीधा करवाना, अपना काम निकलवाना। 119, अ मैन ऑफ लेटर्स। बच्चों यहां लेटर्स अल्फाबेट, अल्फाबेट का मतलब क्या है? एबीसीडी वाले जो अल्फाबेट होते हैं, क्या बनता है इससे? सेंटेंसेस, लिटरेचर। तो अ मैन ऑफ लेटर्स का मतलब है एक ऐसा व्यक्ति जो लिटरेचर में, साहित्य में बड़ा अच्छा है। लेटर राइटर नहीं, प्रूफ रीडर नहीं, पोस्टमैन नहीं, कैसा व्यक्ति है? विद्वान व्यक्ति। क्या कहते हैं इसे? Scholar. 120, to play fast and lose. कैसा खेल रहे हैं? कभी तो फास्ट 6 बॉल पे 4 छक्के लगा दिए गए हैं, और कभी कैसा खेल रहे हैं, 6 बॉल पूरा मेडन ओवर चला गया। तो to play fast and lose, तो कैसे है? रिस्पॉन्सिबल है क्या? अटेंटिव है क्या? नहीं है। To be narrow minded, to play a good minded, to act in an unreliable way, बिल्कुल ठीक है, रिलायबल वे नहीं है, अनरिलायबल, गैर जम्मे, गैर जिम्मेदार तरीके से एक्ट करना। 121, डोंकीज ईयर्स। डोंकी क्या होता है? बहुत लंबे टाइम तक जीता है। तो अगर डोंकीज ईयर्स की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब है बहुत लंबा समय। अ डेकेड, इससे भी लंबा हो सकता है। सेंचुरी, सिंस स्कूल डेज, क्या होना है ऑप्शन? अ लॉन्ग टाइम। वो डेकेड भी हो सकता है, सेंचुरी भी हो सकता है, क्या पता हमें। A long time.
122, smugglers try to fish in the troubled waters during World War Second. जब वर्ल्ड वॉर सेकंड की बात की जा रही है तो स्मगलर्स ने क्या करने की कोशिश की? कुछ अच्छा करने की कोशिश की होगी क्या अगर स्मगलर्स की बात कर रहे हैं तो? नहीं, कुछ नेगेटिव ही होगा। देखो, to take double benefit, to work hard to survive, नहीं, try to destroy the enemy, take advantage from a chaotic situation. देखो, fish in the troubled waters, troubled waters है, तूफान आ गया है पानी में तो भाई, तो फिश क्या हो गई है? फिश परेशान हो गई है, अब कहां जाएं भाई? So it is to take advantage. जब कोई फंसा हुआ है, मुश्किल में है, तो उसकी मुश्किल परिस्थिति में खुद का फायदा ढूंढना, that is fish in the troubled waters. चलिए last question for the day. They have been at daggers drawn for weeks over their distribution of ancestral property. Ancestral property का डिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा था और इस बात पर वो लोग एक दूसरे से डैगर्स ड्रॉन पर आज गए हैं, खंजर निकाल रहा है एक दूसरे के लिए, मतलब क्या है, घुल मिल गए, प्यार भरा रिलेशन है, नहीं, लड़ाइयां हो रही है। देखो क्या होगा, टू लिव कामली, नहीं, not on talking terms, to live separately, be bitterly hostile towards each other. एक दूसरे के क्या बन गए हैं, दुश्मन बन गए हैं। चलिए बच्चों, I hope आपको ये वीडियोस पसंद आए होंगे। एग्जाम से पहले इन वीडियोस को एक बार जरूर देख लेना एंड बिलीव मी आपके एग्जाम के सभी क्वेश्चन सही होंगे। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.